अमृता संग के इश्क की किस्य और साफ करीना कपूर खान के किस्य तो अक्सर सुने और सुनाए भी जाते हैं लेकिन साफ के जुन्दगी में एक तीसरी भी थी इसका जिक्र कमी होता है शाए भी आपको पता हो कि अमृता और करीना के अलावा भी कोई तीसरा था जो किसाफ अलिखान से जुड़ा हुआ था शादे शुदो और दो बच्चों सारा अलिखान और इब्रहाम अलिखान के पिता होते हुए भी सैफ एक इटालियन मॉडल रोजना के अटलानों के प्य कर दिया करीना कपूर खान की वजह से नहीं हुआ बलकि इटालियन माशुगा की वजह से हो गया हाला कि रोज़ा और साफ का इश्क परवाने चोड़ने से पहले ही खतम हो गया चलिए बताते हैं आखिर क्या थी वज़ा और क्या यही इश्क था जो इन दोना की बीच में पैदा हुई स्विस मॉडल रोजा कैटलानों फिल्म शौरे में आइटम नमबर कर चुकी है रोजा से साफ अली खान की मुलकात केन्या में एक शो के दोरा थी रोज़ा के तहत वहां गई थी साफ से मुलकात थी प्यार हुआ और रोजा इंडिया गई कहते हैं कि साफ और सब्सक्राइब रहने लगे साफ के इश्क के चर्चे तो खूब सुर्कियों में रहे हैं साथ साथ आते आते सैफ अलीखान और रोजा कैटलानों की खब्रेया रोजा ने में इंडिया को दिये गए कि इंटर्वियू में यह कहकर सब को चौका दिया था कि साफ में यह बता का डिवास हो चुका है और वो दो बच्चों के पिता है रोजा साफ के लव स्टॉरी का दी अंड़ साल में होगया था लीजा रिपोर्स के मुट स्विंग से परिशान होकर दूरी बना ली रोजा ने बताया था कि वह वह बीएवियर को हांडल नहीं कर पा रहे ती रोजा करती है तुकि यहां उन्हें का मिलता था इसलिए वह इंडिया में रहती थी लेकिन साफ अलिखान ने कभी उन्हें सपोर्ट किया नहीं अपने बीएवियर में कोई चेंग लाए और नहीं वह उनसे रिष्टा निभाब है इसलिए दो साल के अंदर ही यह रिष्टा खतम ह साफ अलिखान की पर्सनल लाइफ में हमेशा ही उतार चड़ा भरी रही है 12 साल बड़ी अमरिता सिंग उनकी पहली पत्नी थी जिन से 13 साल के शारी के बाद उनका आपसी सहमती से तलाग को लेकर कई कर्यास भी लगाएं जिनमें एक से भर कर एक ती जिनमें से एक यह भी थ साफ और रोजा की पहली मिलाकात के जालवा शेंजा भी जी जैसा कि अभी इन्डिया वह इन्डिया रहने के आने के रहा कुछ और इंडिया के बाद यह पता चला कि साफ के अमरिका से शारी चूप ऑगी तो बच्व के पता थे ऐसा उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता था साफ के बच्चे यानि कि सारा अली खान और इब्राहम अली खान के साथ भी रोजा की अच्छी बॉर्णिंग हो गए थी जी हाँ वो दोनों बच्चे से बातचीत कर थी एक इंटर्व्यू में रोजा ने यहां तक यह भ उन्होंने एक इंटर्वियों में यह भी बता दिया कि मैंने अपने आप से क्या और यह क्यों हुआ लेकिन एक व्यक्ति आगे बढ़ता है और पतागरता है सब को शौकी पाता है साथ ही आप यह नहीं जानते कि सामने वाला सही कर रहा हो यह क्या पार रिष्टे में दोनो किसी एक के बस की बात नहीं तो चीज़े बिगड़ भी सकती है वैसे ही जैसे आप एक नाव में सवार हो और व्यक्ति डाई और जाना चाहे और दूसरी दो बाई तो ऐसी चीज़े जब होते हैं तो अच्छे अच्छे निष्टे बिखर जाता है ब्रेक्टॉप के बाद स साफ से फाइनेशली सहायता मिलने के बात तो छोड़ दो रोज रोज इनी सब चीज़ों पर भड़क भी जाते थे और खुद रोजा भी भड़क दे और उन्होंने इसका खंडन करते हुए कहा था कि साफ मुझे फाइनेशली सपोर्ट नहीं कर पा रहें और नहीं करते हैं मैं खुद कमाती थी खुद करती थी लेकि मुझे और भी जावव चाई पुजाना था पानिशली चीज़ें उड़ी सी सही करनी थी तो कि मैं उस सिचुएशन में नहीं थी कि वह अपनी चीज़ें सही कर सको या मैं किसी के ओपर डिपेंडनी ही होना चाहती थी साफ अली खान की परसनलाइफ हमेशा ही करीनों से भरी रही है पहली पत्नी अमरिता से तलाख हुआ उसके बाद फिर रोजा रोजा से दो साल कर रिश्टा चला उसके बाद करीना कपुर खान बेगम के तौर पर उनके लाइफ में दस तक दे यह दिस आफ और अप्रिता से जोड़ी झाल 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 झाल